Hello dear student, welcome back. तो हम लोग झारखंड एकेडमिक काउंसिल jac board के लिए class 12 का English core के लिए 45 दिनों का जो हम लोग एक सीरीज लेकर के आए हैं, जिसमें हम लोग 45 दिनों के अंदर आप लोगों को English core का सभी ए टू जेड चीज़ों को मैं आप लोगों को पढ़ा दूंगा, जिसमें आप लोगों का फ्लेमिंगो का बुक का स्टोरी और पोयम, विस्तास का पूरा का पूरा story, question answer, summary, notes, objective, subjective, reading comprehension, unseen passage, यहाँ तक कि advance writing skill, article, report, notice, letter, साथ ही साथ आप लोगों का मॉडल पेपर, आप लोगों का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर, मेरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पेपर, हर एक चीज हम आप लोगों को English में पढ़ाएंगे। तो आज उस 45 दिन का क्या है, डे 3 है। इससे पहले दो वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं और आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को सिखाने वाला हूं English core का advance writing skill का report writing, जो हम लोगों को झारखंड एकेडमिक काउंसिल में हर साल jac board में पूछता है और एटलीस्ट कम से कम 5 नंबर का आप लोगों को जो है ये राइट-, अ, report writing से क्वेश्चन पूछता है। देखो, हम पहले भी बताए थे, आज फिर बता रहे हैं कि झारखंड बोर्ड में English में पढ़ने के लिए हम जितना भी आप लोगों को English का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर सब दिखाएंगे, जितने भी साल का दिखाएंगे, बहुत बड़ा रॉकेट साइंस नहीं होता है jac board का English core को पढ़ना, और ना यहाँ आपको सीबीएसई जैसा बहुत ज्यादा लेंदी चीजों को पढ़ना है। अरे नहीं भाई, हम जो पढ़ा रहे हैं, जैसे पढ़ा रहे हैं, पढ़ लो। अगर आप लोग मेरा पढ़ाया हुआ हर एक चीज को पढ़े और एग्जाम में आपका कम नंबर आया, तब आप हमको बोलना 90% मार्क्स आपका कहीं नहीं जाएगा, डेफिनेटली आएगा ही आएगा। 90% मार्क्स कहीं नहीं जाने वाला है, उससे ज्यादा भी आएगा। बस मेरा पढ़ाया हुआ हर चीज को आप लोगों को पढ़ना है, क्लियर। और इस वीडियो में मैं आप लोगों को report writing के बारे में डिटेल में बताऊंगा, report writing क्या होता है, किस तरीके से लिखा जाता है, और ये जितना भी हम लोगों का jac board का क्वेश्चन पेपर है, हर साल jac board report writing का क्वेश्चन पूछता है। आप लोगों को भी report writing question definitely exam में देगा ही देगा, 5 नंबर का देगा, ठीक है। चलो हम आप लोगों को आगे वीडियो बताएं, इससे पहले थोड़ा सा रिक्वेस्ट है कि आप लोग इस वीडियो को, इस चैनल को अपने सभी दोस्तों के बीच शेयर कर दो, चाहे वो आर्ट्स के स्टूडेंट हैं, कॉमर्स के स्टूडेंट या साइंस के स्टूडेंट, तीनों ही स्ट्रीम के स्टूडेंट के बीच वीडियो को शेयर कर दो, क्योंकि आर्ट्स, क्योंकि jac board में English, economics, Hindi, computer science, ये तीनों ही, ये चारों ही जो सब्जेक्ट है, आर्ट्स, कॉमर्स, साइंस, सब लोगों को पढ़ना है। हालांकि आर्ट्स वालों को कंप्यूटर साइंस नहीं पढ़ना है, लेकिन English, हिंदी और इकोनॉमिक्स ये सभी लोगों को पढ़ना है, और ये सब सब्जेक्ट हम आप लोगों को पढ़ाएंगे, तो सभी स्टूडेंट को आर्ट्स, कॉमर्स, साइंस सभी स्ट्रीम के स्टूडेंट लोगों को शेयर कर दो। अब हम लोग बात करते हैं सबसे पहले कि report writing का मतलब क्या होता है, पहले ये समझो। Advance writing skill में हम सबको पता है 4 चीज पूछा जाता है। एक पूछा जाता है नोटिस, एक पूछा जाता है लेटर टू एडिटर, एक पूछा जाता है report writing और एक पूछा जाता है हम लोग का आर्टिकल। इससे पहले कल के वीडियो में हम आप लोगों को आर्टिकल बता दिए हैं। अभी तक अगर आर्टिकल के बारे में आप लोग नहीं देखे हैं तो ऊपर आई बटन में या देखो लिंक आया है, इस वीडियो को देखने के बाद वहां से जाकर के आप आर्टिकल भी देख लेना, क्योंकि वो भी 5 नंबर का क्वेश्चन में पूछता है। और ये हम लोगों का दूसरा टॉपिक होने वाला है जिसको बोलते हैं report writing. इसको हम डिटेल में आप लोगों को बताएंगे, समझाएंगे और साथ ही साथ झारखंड बोर्ड का ये जितना भी एग्जाम हो चुके हैं, जितना भी एग्जाम्स में आप लोगों का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में यहाँ से जितना भी report writing का क्वेश्चन दिया है वो सब का सब क्वेश्चन हम आप लोगों को करवाएंगे। ठीक है, चलो अब बात करते हैं report writing होता क्या है। एक्चुअल में report writing का मतलब होता है बच्चा कोई इवेंट के बारे में या किसी चीज के बारे में बताना, कोई ऐसा चीज जो अभी कुछ दिन पहले वो इवेंट हो चुका है। जैसे मान लो कि आपके स्कूल में ब्लड डोनेशन कैंप हुआ था, वो ब्लड डोनेशन कैंप अब खत्म हो चुका है, दो दिन पहले ब्लड डोनेशन कैंप हो गया था, उसके बारे में बताओ। आप रोड से कहीं आ रहे थे, रोड के बगल में आप किसी का एक्सीडेंट होते हुए देखे, रोड एक्सीडेंट के बारे में बताओ। आप घूमने के लिए ताजमहल गए थे, ताजमहल में आप क्या-क्या देखे, कैसे महसूस किए, उसके बारे में बताओ। आप कहीं पे वन डे क्रिकेट मैच देखने गए थे, उस मैच को देख के आने के बाद उसके बारे में बताओ। यानी कि ध्यान ये रखना कि report writing करते समय एक रिपोर्ट के अंदर जो भी चीज़ लिखा जाता है वो इमीडिएट पास्ट फॉर्म का होता है। रिपोर्ट के अंदर में जो भी नरेशन लिखा जाता है, रिपोर्ट के अंदर में जो भी टॉपिक्स को लिखा जाता है वो इमीडिएट पास्ट फॉर्म का होता है। तो आपको वाज और वेयर, वाज और वेयर के फॉर्म में इसको बनाना है, बस इतना ध्यान रखना। रिपोर्ट का मतलब जो चीज घट चुका है, जो घटना घट चुका है उसके बारे में अब आज अभी आप लोगों को उसके बारे में बता रहे हो, यही कहलाता है आपका report writing. क्लियर है मेरा बात? ठीक। अब advance writing skill में हम पहले भी बताए हैं, हर advance writing का अपना अपना formate होता है। आर्टिकल का अपना formate होता है, नोटिस का अपना formate होता है, लेटर टू एडिटर का formate होता है, तो report writing का भी अपना एक formate होता है। अगर आप formate वाइज क्वेश्चन को बनाओगे तो आपका एग्जाम में एक भी नंबर नहीं कटेगा। पांच नंबर का पूछेगा, पांच नंबर आपको पूरा मिल जाएगा। अब आर्टिकल report writing करने का formate, तो देखो हेडिंग में लिखे हैं report writing formate. अब ध्यान रखना, जब कभी भी आप एक रिपोर्ट लिखोगे, कोई भी टॉपिक के ऊपर आपको रिपोर्ट दिया जाएगा, तो सबसे पहले आप जब भी रिपोर्ट लिखोगे, ध्यान में रखना मेरा बात, जब भी आप क्या लिखोगे, रिपोर्ट लिखोगे, तो ध्यान रखना रिपोर्ट लिखते समय ऊपर में हेडिंग में, ऊपर में टॉप में सबसे पहले आप उसका हेडिंग या टाइटल लिखोगे। रिपोर्ट लिखते समय सबसे पहले क्या लिखोगे, हेडिंग या टाइटल। और रिपोर्ट का क्या हेडिंग या टाइटल होगा ये हमेशा क्वेश्चन में आपको गिवन होगा। क्वेश्चन में आपको हमेशा बता दिया जाएगा, टॉपिक दे दिया जाएगा कि किस टॉपिक के ऊपर आपको रिपोर्ट लिखना है, किस कौन सा टॉपिक क्या हुआ था उसके बारे में रिपोर्ट लिखना है, और हमेशा टॉपिक क्वेश्चन में गिवन होगा। तो जो टॉपिक बोलेगा उसको हम लोग यहाँ सेंटर में लिख देंगे। टॉपिक लिखने के बाद एक लाइन छोड़ेंगे और एक लाइन छोड़ के देखो हम खड़े हैं लेफ्ट साइड, किस side, left side. Left side में एक लाइन छोड़ के साइड में यहाँ पे लिखेंगे बाय लाइन नेम, यानी कि बाय करके नेम लिखेंगे। कई सारे क्वेश्चन में नेम यहाँ पे दे दिया रहेगा और कई सारे क्वेश्चन में नेम नहीं देगा। अगर क्वेश्चन में नाम दे दिया है तो बाय करके नाम लिखना। जैसे सपोज कर लो हम बोल रहे हैं क्वेश्चन में सपोज कर लो नाम दे दिया है अंकिता, तो हम यहाँ पे लिखेंगे बाय करके लिखेंगे सपोज कर लो अंकिता।
समझ में आया? जो क्वेश्चन में नाम देगा, लड़की लोग के लिए लड़की वाला नाम देगा, लड़का लोग के लिए लड़का वाला नाम देगा। यहाँ पे नाम लिखना, इसके बाद उसके जस्ट नीचे प्लेस लिखना। कई बार क्वेश्चन में आपको प्लेस बता दिया जाएगा कि आप कहाँ पढ़ते हैं, आपका स्कूल का नाम क्या है, आपका कॉलेज का नाम क्या है, आप कौन से क्लास में पढ़ते हैं, ये चीज़ दे दिया जाएगा। अगर क्वेश्चन में दे दिया है कि प्लस टू हाई स्कूल में पढ़ रहे हैं आप, या तो फिर डीएवी पब्लिक स्कूल में पढ़ रहे हैं, डीपीएस स्कूल में पढ़ रहे हैं, अगर स्कूल या कॉलेज का नाम दिया तो यहाँ उसका नाम दिखाना प्लेस की जगह। और अगर मान लो कि नाम नहीं दिया तो आप इसके नीचे चाहें तो बाय एग्जाम हॉल करके भी यहाँ दिखा सकते हैं। जैसे बाय अंकिता लिखे, अगर कोई एड्रेस नहीं दिया है तो आपका मन करे तो आप यहाँ पे एग्जाम हॉल करके भी आप लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। उसके नीचे आप यहाँ डेट डालोगे, डेट, और याद रखना डेट डालोगे आज का, जिस दिन आप उसको लिख रहे हो। जैसे सपोज कर लो आज आप लिख रहे हो आर्टिकल रिपोर्ट को, तो आज है हम लोगों का 30 अगस्त, तो यहाँ पे हम लोग इस तरह से डालेंगे थर्टी अगस्त, थर्टी अगस्त 2024। इस तरीके से हम लोगों को इसको फिल करना है। बाय करके नाम दिखाएंगे, क्वेश्चन में नाम होगा तो नाम दिखाएंगे, लड़की लोग लड़की वाला नाम, लड़का लोग लड़का वाला नाम। अगर नाम नहीं दिया होगा तो बाय करके आपको जो रेंडमली नाम रखना है वो रख लेना। इसके बाद उसके नीचे प्लेस, कई बार क्वेश्चन में प्लेस दिया रहेगा, आप कौन स्कूल में पढ़ते हैं, कॉलेज में पढ़ते हैं, स्कूल या कॉलेज का नाम रहेगा। अगर स्कूल या कॉलेज का नाम नहीं है तो by exam hall, sorry exam hall आप लिख सकते हो। इसके बाद नीचे में डेट, और डेट लिखोगे उस दिन का जिस दिन आप इसको लिख रहे हो। आज लिख रहे हो तो आज का डेट डालना, और अगर आप एग्जाम में बैठे हो, सपोज 11 फरवरी 2025 को एग्जाम में बैठे हो तो लिखना 11 फरवरी 2025। क्लियर। इसके बाद एक रो छोड़ देना और ठीक इसके सीधे बाई लाइन के सीधे एक रो छोड़ करके यहाँ अब आप आर्टिकल लिखना स्टार्ट करोगे। ये आर्टिकल का पूरा इंट्रोडक्शन, यहाँ आर्टिकल सॉरी यहाँ रिपोर्ट का पूरा इंट्रोडक्शन, यहाँ रिपोर्ट का पूरा बॉडी आपको लिखना है। अब ये जब आप यहाँ लिखोगे तो आपको याद रखना कि जब आप रिपोर्ट लिख रहे हो तो रिपोर्ट लिखते समय जो रिपोर्ट का पहला सेंटेंस होगा ना, तो ट्राई करना कि पहला दूसरा सेंटेंस में आप उस रिपोर्ट का इंट्रोडक्शन दे देना, इंट्रोडक्शन दे देना कि वो रिपोर्ट किस चीज़ के ऊपर था। जैसे मान लो अगर सपोज कर लो आपके कॉलेज में, आपका कॉलेज में सपोज कर लो ब्लड डोनेशन कैंप हुआ था, तो लिख देना a blood donation camp was organised. जो भी इवेंट हुआ था, रोड एक्सीडेंट हुआ था, ए रोड एक्सीडेंट, जो भी चीज के ऊपर आप रिपोर्ट लिख रहे हो इंट्रोडक्शन में उसका नाम जरूर मेंशन कर देना। इसके बाद नाम मेंशन करने के बाद डेट दिखा देना कि अगर आप किसी इवेंट के ऊपर लिख रहे हो, जैसे सपोज कर लो आपके कॉलेज या आपके स्कूल में ब्लड डोनेशन कैंप हुआ था, तो यहाँ इंट्रोडक्शन में दिखाना कि आपके स्कूल में ब्लड डोनेशन कैंप हुआ था।
डेट बता देना कि ब्लड डोनेशन कैंप कब हुआ था, प्लेस बता देना कि ब्लड डोनेशन कैंप आपके स्कूल में कहाँ हुआ था, स्कूल के ऑडिटोरियम में हुआ था, स्कूल का प्ले ग्राउंड में हुआ था, कहाँ हुआ था, प्लेस बता देना। इसके बाद यहाँ पे लिखना बॉडी। बॉडी का मतलब होता है डिटेल, बॉडी का मतलब डिटेल, प्रोग्राम कैसा था, प्रोग्राम में कौन-कौन आया था, प्रोग्राम में आपको कैसा लगा, प्रोग्राम में क्या-क्या चीज़ हुआ, जो भी मिक्स मसाला मसाला उसाला जितना भी डालना है सारा चीज़ आप इसी के अंदर में डाल देना बॉडी में। इसके बाद आगे बॉडी को बढ़ाते हुए कंक्लूजन लिखना। कंक्लूजन का मतलब होता है कि आपको इस इवेंट से कितना फायदा मिला, आप इस इवेंट से क्या सीखे वो बताना। इसके बाद यहाँ पे बताना रेफरेंस, अगर बताने मन करेगा तो रेफरेंसेस भी आप बता देना, नहीं तो आप इसको छोड़ देना। तो बेसिकली रिपोर्ट जो है, एक जो रिपोर्ट जो है वो इस तरीके से लिखा जाता है, ठीक है। हम साइड हट जा रहे हैं, अच्छा से इसका स्क्रीनशॉट ले लो और कॉपी में इसके फॉर्मेट को अच्छा से लिख लेना। ये सब चीज़ नहीं, ठीक है, ये सब चीज़ नहीं, हम मिटा दे रहे हैं। आराम से इसका स्क्रीनशॉट लो और आराम से इसको कॉपी में नोट डाउन कर लेना। ये ये मेन कंटेंट होता है एक रिपोर्ट में। अगर आप इस तरीके से एक रिपोर्ट को लिखोगे तो आपको फुल ऑन फुल मार्क्स मिल जाएगा। अब हम लोग उठाते हैं क्वेश्चन को और क्वेश्चन को करते हैं। देखो आराम से और अच्छे से समझना, हम थोड़ा सा इसको जूम करके दिखा रहे हैं। पहले हम आप लोगों को क्वेश्चन दिखाते हैं, इसके बाद इसको आगे समझाएंगे। देखो क्या बोल रहा है क्वेश्चन में। देखो, the electoral literacy club of your school organised a voter awareness programme in the school campus. यानी आपके स्कूल, आपके स्कूल का जो एक क्लब है इलेक्टोरल लिटरेसी, लिटरेसी क्लब, वो एक वोटर अवेयरनेस प्रोग्राम ऑर्गेनाइज कर रहा है। वोटर अवेयरनेस का मतलब होता है जैसे अभी चुनाव उनाव आता है ना, तो चुनाव में हम लोगों को नेता कैसे चुनना चाहिए, वोट देना क्यों जरूरी है, इसलिए आप लोगों को अवेयर कर रहे हो, लोगों को जागरूक कर रहे हो। राइट ए रिपोर्ट, देखो क्या लिखने बोला उसके ऊपर जी, क्या लिखने बोला, एक रिपोर्ट लिखने बोला। Write a report in about 80 to 100 words, 80 to 100 words में बोला, लेकिन हम आप लोगों को सजेस्ट करेंगे कि रिपोर्ट आप लोग 200 से लेकर के 250 वर्ड्स में रिपोर्ट आप लोग लिखोगे। और school magazine describing the event, इस इवेंट को डिस्क्राइब करते हुए sign as Mukul Mansi of Zilla plus two high school Ranchi. यानी आप अपने आप को अगर लड़का हो तो अपने आप को मुकुल लिखना और लड़की हो तो अपने आप को मानसी लिखना। और आप कहाँ पढ़ते हो, Zilla plus two high school Ranchi. देखो आपको आपका नाम भी दे दिया और आपको आपका प्लेस भी दे दिया, क्लियर है। और क्या दे दिया, टॉपिक, कौन सा टॉपिक दिया है, write a report about hundred to eighty to hundred word about for the your school magazine. किस चीज के ऊपर लिखने बोला है, वोटर अवेयरनेस प्रोग्राम हुआ था। क्या हुआ था आपके स्कूल में, वोटर अवेयरनेस प्रोग्राम हुआ था। तो ये वोटर अवेयरनेस प्रोग्राम हम लोगों के लिए क्या होगा, ये हम लोगों के लिए हेडिंग होगा। अब देखो जब हम लोग इस क्वेश्चन को बनाएंगे, ध्यान से समझना, जब हम लोग क्वेश्चन को अभी इसको बनाएंगे तो सबसे पहले हम क्या बोले थे ऊपर में, सबसे पहले हम लोगों को क्या लिखना है।
हम्म, जब हम लोग लिखेंगे तो सबसे पहले हम लोग ऊपर में क्या लिखेंगे आपका, सबसे पहले ऊपर में हम लोग लिखेंगे हेडिंग, हेडिंग या टाइटल। तो देखो सबसे पहले ऊपर में टॉप में हेडिंग लिखे हैं, हेडिंग है वोटर अवेयरनेस प्रोग्राम, क्योंकि क्वेश्चन में बोला था वोटर अवेयरनेस प्रोग्राम हुआ है, हेडिंग लिख दिए। एक रो छोड़ के लेफ्ट साइड, लेफ्ट साइड में बोले थे ना बाय करके नाम लिखना, तो बाय करके नाम दिखाएंगे। हम दोनों नाम स्लैश करके दिखाए हैं, आप लोग एक नाम दिखाना। लड़के हो तो बाय करके मुकुल लिखना, लड़की हो आप तो बाय करके मानसी लिखना। उसके बाद प्लेस लिखा जाता है, तो देखो प्लेस करके डैश दिए, और देखो प्लेस में क्या बोला है, आप कहाँ पढ़ते हैं, जिला टू प्लस, जिला प्लस टू हाई स्कूल रांची। तो प्लेस में लिखे जिला प्लस टू हाई स्कूल रांची में ये प्रोग्राम हुआ था। डेट, आज कितना तारीख है, 30 अगस्त है, तो देखो आज का डेट हम यहाँ डाल दिए 30 अगस्त 2024। आप इस वीडियो को जब देख रहे हो, जब आप रिपोर्ट लिखोगे वो उस डेट को आप यहाँ भरना, ठीक। अब देखो क्या लिखा गया है, अगर, अगर वोटर प्रोग्राम हुआ है, अगर आप यहां तक भी चीजों को लिखते हो ना तो स्टेप मार्किंग सिस्टम में एग्जामिनर आपको यहां तक भी कुछ नंबर देना स्टार्ट कर देगा। अब आपको इसके अंदर का चीज को लिखना है, और हम बताए थे जब हम लोग ये बॉडी को लिखेंगे, इसको बॉडी बोला जाता है, जब हम लोग इस बॉडी को लिखेंगे तो सबसे पहले हम बोले थे हम लोग को इंट्रोडक्शन बताना है कि ये प्रोग्राम कब हुआ था, कहाँ हुआ था, कितना बजे से हुआ था, हमको इस प्रोग्राम में कैसे लगा, इस प्रोग्राम में क्या-क्या चीज़ हुआ, कौन आया था इस प्रोग्राम में, क्या-क्या इस प्रोग्राम में हुआ, और सबसे लास्ट में अपना कंक्लूजन दे देना है आपको। तो देखो हेडिंग पहला रो में देखो वही बोला गया है, a voter awareness programme was organised in our school Jilla plus two high school Ranchi with the help of the electoral literacy club of our school. देखो क्वेश्चन में जो बोला था ना, इलेक्टोरल लिटरेसी क्लब के हेल्प से आपके स्कूल में वोटर अवेयरनेस प्रोग्राम हुआ, हम भी देखो वही बोल रहे हैं, a voter awareness programme was organised in our school Jilla plus two high school Ranchi. हमारे जिला टू प्लस हाई स्कूल रांची में वोटर अवेयरनेस प्रोग्राम हुआ with the help of electoral literacy club of our school. देखो पहला ही रो में इंट्रोडक्शन दे दिए, क्या दे दिए, इंट्रोडक्शन, यही आपको देना है। अच्छा, और हम बोले थे ना इसको इमीडिएट पास्ट फॉर्म में लिखना है, तो देखो यहाँ पे वाज वर्ड का यूज किया, यानी ये इवेंट हो चुका है उसके बारे में आप आज मैगजीन में बता रहे हो। The programme was held on second Feb 2014। देखो सेकेंड फेब हम यहाँ लिखे हैं, आप इसको डेट चेंज कर सकते हो। अगर आप 30 अगस्त को लिख रहे हो तो इसको आप चेंज करके क्या डाल सकते हो, 30 अगस्त है ना, तो इससे पहले हो चुका है, तो सपोज कर लो आप यहाँ लिख देना 28 अगस्त 2024 को हुआ था। आगे बोल रहा है कब से कब तक, बिटवीन 10 A M to 12 P M, यानी सुबह 10 बजे से लेकर के दोपहर 1 बजे तक ऑन आवर स्कूल कैंपस। लो बता दिए हम लोग के स्कूल के कैंपस में हुआ था। The main purpose of this event was to increase the importance of voting in our life. इसका मेन मकसद था लोगों को जागरूक किया जाए और उन्हें बताया जाए कि वोट देना कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है।
उसके बाद आगे बोल रहा है our school principal, teachers, all staffs as well as the all students were represented in this event. इस इवेंट में हमारे प्रिंसिपल, हमारे टीचर्स, हमारे सभी स्टूडेंट्स, हमारे सभी स्टाफ, सब लोग इसमें प्रेजेंट थे। The police commissioner of our city was the chief guest of this programme. और इस प्रोग्राम में हमारे चीफ गेस्ट कौन थे? हमारे चीफ गेस्ट थे पुलिस कमिश्नर। पता है, रिपोर्ट लिखते समय अगर आपको चीज़ों को बड़ा करना है और वो रिपोर्ट अगर आपके स्कूल या कॉलेज का कोई इवेंट के ऊपर है, जैसे कॉलेज में योगा सेमिनार हुआ था, ब्लड डोनेशन कैंप हुआ था, इंटरनेशनल योगा डे सेलिब्रेट किया गया था, वुमेन डे सेलिब्रेट किया गया था, उसके ऊपर रिपोर्ट लिखना है तो बता देना कि चीफ गेस्ट कौन आया था, इसमें हमारे प्रिंसिपल भी थे, हमारे क्लास टीचर्स भी थे, हमारे स्कूल के सभी स्टाफ्स थे, सभी स्टूडेंट्स लोग थे। ऐसा करके लिखोगे ना तो तीन चार रो ऑटोमेटिक बढ़ जाएगा, ठीक है। तो लिखते लिखते बहुत सारा वर्ड अपने आप बन जाएगा। आगे बोल रहा है who light the candle and started the programme. Chief guest ने कैंडल जलाया, दिया जलाया, इसके बाद प्रोग्राम को स्टार्ट किया। He gave a important speech about the power of vote, यानी जो हमारे चीफ गेस्ट पुलिस कमिश्नर थे उन्होंने एक बहुत अच्छा स्पीच दिया और बताया कि क्यों उतना इंपॉर्टेंट है हमारा वोट देना। बोल रहा है he also taught us how use our votes to select right person as a leader to lead our state and country. उन्होंने बताया कि हमें किस तरीके से अपने वोट को यूज करना चाहिए जिससे हम लोग अपने देश के लिए, अपने राज्य के लिए एक अच्छे नेता को चुन सके। It was a great programme for everyone, और ये प्रोग्राम सबके लिए बहुत अच्छा था। देखो अब आप कंक्लूजन दे रहे हो कि ये प्रोग्राम सबके लिए अच्छा था। We taught us, we taught many more things about the importance of vote. हमने वोट के बारे में बहुत सारी चीज़ों को सीखा। We should under our voting rights and use this power for selection of right person as a leader for our country. The, uh, it was a life changing life changing movement for all of us. और ये हम सभी लोगों के लिए लाइफ चेंजिंग मूवमेंट था, ठीक है। अगर दिख नहीं रहा है तो हम नीचे से दिखा देते हैं, इस चीज़ को हम बोल रहे थे, ठीक है। देखो ये हम लोगों के लिए लाइफ चेंजिंग मूवमेंट था। आया समझ में? यानी देखो ना, अगर हम लोग को देखा जाए तो हम लोगों ने यहाँ पे क्या सीखा, हम लोगों ने क्या सीखा? ऊपर में सबसे पहले हम लोगों को क्या लिखना है, ऊपर में सबसे पहले हम लोगों को, रुको एक मिनट, हाँ वहाँ ऊपर में सबसे पहले हम लोग हेडिंग लिखे, हेडिंग में इसके बाद हेडिंग के बाद एक रो छोड़ करके देखो इधर बाय करके नाम दिखाएं, फिर उसके नीचे देखो प्लेस दिखाएं, जिला प्लस टू हाई स्कूल रांची जो क्वेश्चन में दिया था, फिर देखो डेट दिखाएं, उसके बाद एक रो छोड़ करके यहाँ रिपोर्ट के बारे में पूरा बॉडी बताएं कि प्रोग्राम कब हुआ था, कहाँ हुआ था, प्रोग्राम क्या था, प्रोग्राम में कैसे हुआ, कौन चीफ गेस्ट आए थे, प्रोग्राम कैसे हुआ, हम लोग का सभी स्टाफ लोग थे, प्रिंसिपल थे, ऐसे करके लिखे और लास्ट में अपना कंक्लूजन दे देना कि आपको कैसा लगा। अगर आप इस तरीके से लिखते हो तो अनडाउटेडली आपको इसमें फुल ऑन फुल मार्क्स मिलेगा, बस आपको प्रैक्टिस करना है, ठीक है। हम एक बार साइड हट जा रहे हैं, इसका पहले क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट ले लो, ले लिए। इसके बाद इसका सोल्यूशन है, यह देखो इसका सोल्यूशन का भी स्क्रीनशॉट ले लो और एक बार आप इसको लिख के एक बार आप इसको पढ़ना, formate को अच्छा से लिख लेना, इसको लिखना क्वेश्चन और इसका आंसर लिख के पढ़ना, आपको ऑटोमेटिक समझ में आ जाएगा, ठीक है। एक और क्वेश्चन प्रैक्टिस करते हैं और फिर jac board के द्वारा जो भी एग्जाम हो चुका है ये इन सारे एग्जाम का क्वेश्चन पेपर हम आप लोगों को देंगे। हम जितना भी क्वेश्चन आप लोगों को देंगे होमवर्क करने के लिए, आप उन सारे के सारे क्वेश्चंस का आंसर लिखोगे, रिपोर्ट लिखोगे, सही लिखो, गलत लिखो, इनकम्प्लीट लिखो, कंप्लीट लिखो, कैसे भी लिखते हो, सारा चीज़ लिखने के बाद टेलीग्राम चैनल अगर आप लोग नहीं चलाते हैं तो टेलीग्राम चलाइए, जैसे व्हाट्सएप चलाते हैं ना वैसे ही टेलीग्राम चलाइए। प्ले स्टोर में जाके टेलीग्राम डाउनलोड कीजिए, जैसे व्हाट्सएप में आईडी बनाते हैं वैसे ही अकाउंट बनाइए टेलीग्राम पे, मेरा नंबर सेव कीजिए और वहाँ पे जाकर के हमको सारा क्वेश्चन का सोल्यूशन भेजिए। हम चाहते हैं कि अगर इस वीडियो को 1000 स्टूडेंट भी देख रहे हैं तो 1000 स्टूडेंट मेरे साथ साथ पढ़े। हम जो जो चीज़ जो जो चीज़ आपको पढ़ा रहे हैं, जैसे जैसे पढ़ा रहे हैं, वो सारा चीज़ मेरे साथ पढ़ते जाओ। हम जो भी चीज़ पढ़ने बोले, कोई भी चीज़ को मेरा नज़रअंदाज मत करना, जितना भी चीज़ पढ़ने बोले पढ़ लेना। jac board के स्टूडेंट का सबसे बड़ा कमजोरी है कि ये लोग ना बहुत लेट से पढ़ना स्टार्ट करता है। आप लोग में से बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होंगे, देखना ना नवंबर दिसंबर आएगा ना तो पूरा उस समय पढ़ाने के लिए हड़बड़ा जाएंगे, ई नहीं पढ़े हैं, वो नहीं पढ़े हैं, ई पढ़ा दीजिए, वो पढ़ा दीजिए। और अभी जब पढ़ा रहे हैं तो किसी को पढ़ने का मन ही नहीं आए। लेकिन ये गलती आप लोग मत करना, ठीक है। जो होमवर्क देंगे, जो क्वेश्चन देंगे, जो बनाने बोलेंगे, हर चीज़ को बनाना और हर चीज़ का आंसर हमको आप लोग भेज देना, क्योंकि गलती होगा तो हम सुधार देंगे। नंबर मेरा लिख लो six two zero one double four zero five nine five, six two zero one double four zero five nine five, ठीक है। चलो अब यहाँ से एक क्वेश्चन उठाते हैं। ये देखो ये भी क्वेश्चन अच्छा है, देखो क्या बोल रहा है क्वेश्चन में समझना है ना। देखो क्वेश्चन में बोल रहा है you are Sanjana या Sanjay of Balkrishna plus two high school Ranchi. आप संजय या संजना है, कहाँ पढ़ते हैं आप? Balkrishna plus two high school Ranchi में। A blood donation camp was organised in your school. आपके स्कूल में एक ब्लड डोनेशन कैंप ऑर्गेनाइज किया गया था। Write a report for your school magazine. आपने स्कूल मैगजीन के लिए क्या लिखो, एक रिपोर्ट लिखो। क्लियर है? ब्लड डोनेशन कैंप आपके स्कूल में ऑर्गेनाइज किया जा चुका है, ब्लड डोनेशन कैंप आपके स्कूल में हो गया है, उसके बारे में आपको एक क्या लिखना है, रिपोर्ट लिख के बताना है। अब देखो अगर हमको रिपोर्ट लिखना है तो क्या बताएं थे रिपोर्ट लिखने के लिए, सबसे ऊपर में हेडिंग लिखना है और हेडिंग क्या है, ब्लड डोनेशन हुआ था, ब्लड डोनेशन कैंप, तो देखो हेडिंग में यहाँ पे लिख दिया ब्लड डोनेशन कैंप, हेडिंग बोलो या टाइटल, बीच में लिखे। फिर एक रो छोड़ करके साइड में, लेफ्ट साइड में देखो बाय करके नाम दिखाएंगे। लड़की लोग अपना नाम बाय संजना लिख के छोड़ देना, लड़का लोग अपना नाम बाय संजय लिखना। उसके बाद देखो नीचे प्लेस लिखे, प्लेस लिख के डैश कहाँ पढ़ते हैं तो एड्रेस दिया था, Bal Krishna plus two high school Ranchi. और अगर एड्रेस नहीं दिया होगा क्वेश्चन में तो प्लेस के जगह क्या लिख सकते हो, प्लेस करके डैश दे के लिख देना एग्जाम हॉल, या प्लेस करके छोड़ देना। इसके बाद देखो आज लिख रहे हैं, आज 30 अगस्त है तो आज का डेट डाले 30 अगस्त 2024, इसी फॉर्मेट में डेट को लिखना। अब देखो आपके स्कूल में वो जो ब्लड डोनेशन कैंप हुआ था उसके बारे में आप बताओगे। स्कूल में ब्लड डोनेशन कैंप हुआ था, कहाँ हुआ था, कितने बजे से हुआ था, कौन-कौन ब्लड डोनेशन कैंप में आया था, ब्लड डोनेशन कैंप में क्या क्या हुआ, कौन-कौन लोग ब्लड डोनेट किया, ये प्रोग्राम कैसा रहा, आपको कैसा लगा, इसके बारे में आपको बताना है। खत्म कहानी। तो देखो क्या बोल रहा है, a blood donation camp was, देखो फिर वाज यूज हुआ क्योंकि ये हो चुका है ये काम। A blood donation camp was organised in our Balkrishna plus two high school Ranchi on the occasion of World Health Day with the help of Red Cross Society. देखो आपको अगर इतना लंबा चौड़ा नहीं लिखना है तो सिम-, सिंपल से लिखना, a blood donation camp was organised in our school campus, ऐसे भी लिख देना, नंबर मिल जाएगा। अब ये ब्लड डोनेशन कैंप कब हुआ था, कहाँ हुआ था, कैसे हुआ था, उसके बारे में बता रहे हैं। The programme was held on seventh April 2023। हम यहाँ रेंडमली कोई भी डेट डाले हैं, बहुत पुराना डेट हो जाएगा, आप इसमें कोई नया डेट डाल देना इससे पहले का। Between ten A M to twelve P M, यानी 10 बजे से लेके 4 बजे तक हुआ on our school campus. Some doctors from our Red Cross Society. Red Cross Society मतलब होता है वो सोसाइटी जहां काम होता है, जो लोग ब्लड डोनेट करने का काम करते हैं, जगह जगह पे ब्लड डोनेशन कैंप लगाते हैं, लोगों को ब्लड डोनेट करवाते हैं, ब्लड बैंक टाइप का वो लोग। Red Cross Society gave their service in this programme. Red Cross Society वालों ने अपनी सेवा दिया। Before started the programme a high grade doctor gave a speech on the advantage of blood donation. Blood donation camp start होने से पहले एक सीनियर डॉक्टर ने बोला, स्पीच दिया कि हम लोगों को ब्लड डोनेट क्यों करना चाहिए और ब्लड डोनेशन करना कितना जरूरी है, इस तरीके से स्पीच दिया। आवर स्कूल प्रिंसिपल, देखो फिर हमारे स्कूल के प्रिंसिपल, हमारे स्कूल के प्रिंसिपल, हमारे टीचर्स, स्कूल के सभी स्टाफ और स्कूल के सभी स्टूडेंट्स ने इस इवेंट में पार्टिसिपेट किया। All the people filled out the form before donating blood. Blood donation donate करने से पहले सभी लोगों ने फॉर्म भरा। First of all our principal sir gave his blood. सबसे पहले हमारे प्रिंसिपल सर ने ही जो है वो ब्लड देना स्टार्ट किया। And there and and started the programme. उसके बाद प्रोग्राम स्टार्ट हुआ। After that all the staffs, teachers and other students were also donated their blood. और उसके बाद बाकी प्रिंसिपल्स के बाद बाकी टीचर्स, स्कूल के सभी स्टाफ्स और स्टूडेंट लोगों ने भी ब्लड डोनेट किया। Around 100 units blood were collected through this programme. लगभग 100 यूनिट ब्लड जो है वो कनेक्ट कलेक्ट हुआ इस प्रोग्राम के तहत। After the donation of blood everyone ate some fruits and drunk drank water. इसके बाद ब्लड डोनेट करने के बाद लोगों को फ्रूट्स दिया गया, पानी दिया गया, जूस दिया गया पीने के लिए, drunk juice. Blood donation is a noble work, we should donate our blood to give other lives. यानी हम लोगों को ब्लड डोनेशन करना एक नोबल वर्क है, एक बहुत अच्छा काम है और हम सभी लोगों को ब्लड डोनेट करना चाहिए। ठीक है, ऐसे ही आपको लिखना है इन चीज़ों को। देखो ये जो बॉडी है, इस बॉडी को आपको जितना बड़ा जितना छोटा करना है आप कर सकते हो, वो आप पे डिपेंड करता है। बस आपको इसी फॉर्मेट में आप लोगों को लिखना है Report writing. अगर आप इतना लिखोगे तो आप लोगों को एग्जाम में पूरा में पूरा मार्क्स मिलेगा। क्लियर है? आ गया समझ में? साइड हट जा रहे हैं, इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो और इसको क्वेश्चन और आंसर दोनों के साथ इसको लिख लेना। ठीक है, चलो अब jac board के तरफ से ये जितना भी एग्जाम हुआ है उन एग्जाम्स में पिछले चार सालों का हम आप लोगों को क्वेश्चन दे रहे हैं। ये देखो, ये देखो भाई, jac board के तरफ से एग्जाम हुआ था कब? 2024 में एग्जाम हुआ था। कब एग्जाम हुआ था? 2024 में। देखो उसका क्वेश्चन बोला, write a report about a road accident involving a car and bus. यानी आप रोड से जा रहे थे कहीं, उस समय क्या हुआ था, रोड में कार और बस का एक्सीडेंट हुआ। तो एक्सीडेंट आप देखें, give the detail of the people injured. तो आपको इसी के बारे में एक रिपोर्ट लिख के बताना है कि रोड एक्सीडेंट में आप क्या देखें। अब देखो अगर आप इसको लिखना स्टार्ट करोगे तो हम थोड़ा सा समझा रहे हैं। जब लिखना स्टार्ट करोगे तो सबसे पहले ऊपर में हेडिंग लिखते हैं। हेडिंग क्या होगा? Write a report about road accident. मतलब किसके बारे में आप देखें वहां पे, रोड एक्सीडेंट के बारे में देखें। किसके बारे में? रोड एक्सीडेंट। तो ये हो जाएगा हेडिंग। तो हेडिंग में हम लोग यहाँ पे क्या लिखेंगे? हेडिंग में हम लोग लिखेंगे रोड एक्सीडेंट। ठीक, अब बताओ एक रो छोड़ करके लेफ्ट साइड में हम लोगों को क्या लिखना है? सबसे पहले बाय लिखना है, तो यहाँ लिखेंगे बाय करके नाम। अब देखो क्वेश्चन में तो नाम नहीं दिया हुआ है कहीं, तो क्या करेंगे? नाम नहीं दिया हुआ है तो क्या करेंगे, बाय करके आपको जो नाम अच्छा लगे आप लिख देना। हम लिख रहे हैं बाय करके एक्स वाई जेड, आपको जो नाम अच्छा लगे लिख लेना। उसके बाद प्लेस करके लिखेंगे। अब बताओ क्वेश्चन में ये भी तो नहीं बताया है ना कि आप कहाँ रहते हो, प्लेस क्या है आपका, तो प्लेस करके लिख देना। प्लेस करके लिख देंगे एग्जाम हॉल। प्लेस करके क्या लिख देंगे हम, एग्जाम हॉल। अगर आपको प्लेस छोड़ना है तो छोड़ देना, कोई दिक्कत नहीं है, नहीं तो एग्जाम हॉल लिख देना। फिर एक रो छोड़ करके डेट डालेंगे। अब जैसे आज 30 अगस्त है, आज रोड एक्सीडेंट होते हुए देखे हैं तो आप आज, आज रिपोर्ट लिख रहे हैं ना, तो यहाँ लिखोगे 30 अगस्त 2024। अब एक रो छोड़ करके अब आप, अब इसके बारे में आप पूरा डिटेल में लिखना स्टार्ट करोगे कि रोड एक्सीडेंट कब हुआ, कहाँ हुआ, कैसे हुआ रोड एक्सीडेंट, किस जगह पे रोड एक्सीडेंट हुआ था, किस तरीके से बस और एक बस और।
एक कार वाला आपस में जो है वो टकरा गया, कितने लोग घायल हुए, कितने लोग इंजर्ड हुए, किस तरीके से उन लोगों को मेडिकल ट्रीटमेंट के लिए भेज दिया गया और किस तरीके से हम लोगों को गाड़ी चलाते समय, ड्राइविंग करते समय बचना चाहिए, जिस तरीके से रोड एक्सीडेंट बहुत ही कम हो, क्योंकि आजकल रोड एक्सीडेंट बहुत ज़्यादा हो रहा है। तो इस तरीके से आपको इस बॉडी को जिस तरीके से प्रेजेंट करना है कर देना। प्रैक्टिस करना बच्चा, प्रैक्टिस करना, practice make a man perfect, ठीक है। और इसको बनाना और बनाने के बाद इसका क्वेश्चन हमको टेलीग्राम पे हमको भेज देना। नंबर है six two zero one double four zero five nine five. और इतना ही नहीं, और क्वेश्चन देंगे प्रैक्टिस करने के लिए, बने चाहे ना बने, आधा बने चाहे अधूरा बने, चाहे जैसे भी बने, हमको आप लोग फोटो खींचना, जितना जैसे बनता है बनाना और फोटो खींच के हमको भेजना। थोड़ा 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 मेरे साथ पढ़ो, हम जितना पढ़ा रहे हैं जैसे पढ़ा रहे हैं सीरियस होकर के पढ़ो, नहीं तो ऑनलाइन पढ़ाना सब बेकार है। हम आप लोग को पढ़ा दिए, हम आप लोग को होमवर्क दिए, घर में आप लोग पढ़े ही नहीं, तो मेरा ऑनलाइन पढ़ाना सब बेकार है। इसलिए अगर आप चाहते हैं कि 90% मार्क्स आए तो मेरे साथ साथ पढ़ो, मेरा बताया एक भी बात को मत टालो, जो बोले जैसे बोले बस वैसे पढ़ो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। ये भी देखो 2024 में पूछा था आर्ट्स कॉमर्स साइंस वालों में, क्या बोल रहा है, you have received a training in first aid as a member of Red Cross Society, ठीक है। इसके बारे में देखो लिखने बोला है रिपोर्ट, इसके बारे में भी लिखना और हमको भेजना, ठीक है। स्क्रीनशॉट लेते जाना। हो गया। आगे ये देखो, ये भी 2024 में पूछा था आर्ट्स वालों को, ये आर्ट्स वालों का क्वेश्चन है। You are Manav Manvi of DPS Bokaro recently yoga and meditation programme, यानी आपके स्कूल में योगा एंड मेडिटेशन प्रोग्राम हुआ था, उसके बारे में आपको क्या लिख के बताना है, एक रिपोर्ट लिख करके इसके बारे में आपको बताना है। क्या लिख के बताना है, एक रिपोर्ट लिख के आपको बताना है। क्लियर। आगे क्वेश्चन में बोल रहा है वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे, आपके देखो ये 2023 का है, आपके स्कूल में world environment day programme celebrate किया गया था, वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे, उसके लिए आपको क्या लिखना है, एक रिपोर्ट लिख के आपको उसके बारे में बताना है। आप लड़के हैं तो आपका नाम श्याम है, लड़की है तो आपका नाम श्यामली है और आप क्लास ट्वेल्थ में पढ़ते हो, ठीक है। चलो आगे हो गया। आप बोल रहा है you are मुक, ये देखो 2022 का क्वेश्चन है, देखो 2022, हम फिर से बोलेंगे जैक बोर्ड हर साल क्वेश्चन पूछता है भाई, इसलिए क्वेश्चन जरूर करना, ठीक है। देखो ये भी क्या हुआ था, high school Ranchi corona vaccination camp, आपके स्कूल या कॉलेज में कोरोना वैक्सीनेशन कैंप हुआ था, उसके लिए आपको जो है एक रिपोर्ट लिख के बताना है। आपके मन में सवाल आएगा कि क्या सर जैक बोर्ड जो क्वेश्चन पूछता है वो क्वेश्चन पूछने का चांस होता है दोबारा? बिल्कुल होता है। और प्लस प्रैक्टिस करना है ना, तो प्रैक्टिस करने के लिए सबसे अच्छा है कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करो, क्योंकि आगे जाकर के नवंबर दिसंबर महीना में हम आप लोगों को खुद 25 25 30 30 क्वेश्चन करवाएंगे। अभी के लिए जितना प्रैक्टिस करने बोल रहे हैं उतना कर लो।
और इसके अलावा ये तीन एक्स्ट्रा क्वेश्चन है, ठीक है, हम साइड हट जा रहे हैं, हम इसको बड़ा कर दे रहे हैं, इसका हम स्क्रीन इसका स्क्रीनशॉट ले लो और सब का सब क्वेश्चन, जितना भी क्वेश्चंस हम आप लोगों को दिए हैं सब का सब क्वेश्चंस को बनाओ और बना करके हमको एक एक क्वेश्चन का आंसर जो है वो हमको टेलीग्राम चैनल पे आप लोग भेज दोगे। अगर अच्छा से पढ़ना है तो अच्छा से पढ़ो, वीडियो पसंद आई है तो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो, ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करो, आर्ट्स कॉमर्स साइंस तीनों ही स्ट्रीम के स्टूडेंट तक वीडियो को पहुंचा दो और उनसे चैनल को सब्सक्राइब करवा देना, ताकि हम लोगों का परिवार बड़ा हो और हम लोग और ज़्यादा अच्छे तरीके से ग्रो हैं और बाकी सब्जेक्ट भी हम आप लोगों को और जल्दी पढ़ा सके। ठीक है, चलो बाय, टेक केयर।